गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो चलिए आज की क्लास के अंदर अपन एक नया चैप्टर चालू करेंगे, Accounting equation. अभी तक मैंने दो चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए थे, जर्नल एंट्रीज और basic terms related to accounting. जिसने वो चैप्टर्स नहीं देखे हैं तो पहले वो आई लिंक से वो चैप्टर्स देख लीजिए, उसके बाद में ये चैप्टर स्टार्ट करना। देखिए ये चैप्टर क्या है, Accounting equation. नाम से ही अपने को पता पड़ रहा है कि यहाँ पे कोई ना कोई इक्वेशन बनने वाली है। अपन ने जब जर्नल एंट्री चैप्टर देखा था उस समय अपन ने देखा था कि डेबिट का अमाउंट और क्रेडिट का अमाउंट हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है, मतलब debit is equals to credit. तो इस चैप्टर में भी अपने को इसी पैटर्न से कुछ देखना है। यहाँ पे अपन देखिए क्या देखेंगे, assets is equals to liabilities, assets is equals to liabilities. अब देखिए लाइबिलिटीज जो होती है ये दो टाइप की होती है, एक होती है इंटरनल लाइबिलिटी और एक होती है एक्सटर्नल लाइबिलिटी। इंटरनल लाइबिलिटी को अपन क्या बोलते हैं, अपन बोलते हैं कैपिटल, और एक्सटर्नल लाइबिलिटीज को अपन ओनली लाइबिलिटीज बोल सकते हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया कि assets is equals to capital plus liability. ये एक बेसिक फॉर्मूला हो जाएगा इस चैप्टर का, assets is equal to capital plus liabilities. अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन किस पैटर्न से बनते हैं, सेम उसी पैटर्न से बनेंगे जिस पैटर्न से अपन ने जर्नल एंट्री के क्वेश्चंस किए थे। जर्नल एंट्रीज में भी अपने को ऐसा ही गिवन होता था, जैसे स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, तो उसकी अपने को जर्नल एंट्री करनी पड़ती थी। अभी अपन क्या करेंगे, यहाँ पे उसका फॉर्मेट कुछ अलग रहेगा। तो चलिए एक क्वेश्चन से अपन इस चीज को समझते हैं। पहले अपन बिना फॉर्मेट के करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन जो करेंगे उसे अपन फॉर्मेट के साथ में करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सिक्स दे रखा है। देखिए क्या लिखा है, prepare an accounting equation and balance sheet on the following basis. अब यहाँ पे फर्स्ट दे रखा है Ajit started business with cash rupees twenty thousand. तो देखिए यहाँ पे अपन कैसे करेंगे, अजीत ने बिजनेस स्टार्ट किया है तो यहाँ पे दो अकाउंट इफेक्ट होंगे, पहला अकाउंट होएगा कैश अकाउंट और दूसरा अकाउंट होएगा कैपिटल अकाउंट। तो अपन यहाँ पे लिखेंगे असेट साइड के अंदर एक तो कैश इफेक्ट हो रही है और कैपिटल के अंदर तो खुद कैपिटल ही है। तो यहाँ पे देखिए ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से अपना कैश बढ़ गया है और यहाँ पे कैपिटल भी ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से बढ़ गई है। तो यहाँ पे बीच में मैं इक्वल्स टू लगा दूंगा, देखिए twenty thousand is equals to twenty thousand हो जाएगा। नेक्स्ट एंट्री देखते हैं, यहाँ पे लिखा है ही purchased furniture for rupees two thousand. अब देखिए जब अपन ने फर्नीचर परचेज किया है तो फर्नीचर बिजनेस में आ जाएगा और कैश बदले में चला जाएगा। तो यहाँ पे अपन देखिए क्या करेंगे, फर्नीचर भी क्योंकि अपनी असेट ही होती है तो यहाँ पे एक और कॉलम अपन ऐड कर देते हैं प्लस फर्नीचर का, और फर्नीचर के अंदर यहाँ पे क्या करेंगे प्लस टू थाउजेंड रुपीज का ये फर्नीचर आ गया और माइनस में यहाँ पे कैश टू थाउजेंड रुपीज का चला गया और इक्वल्स टू में देखिए यहाँ पे कैपिटल कोई इफेक्ट हुई नहीं है तो यहाँ पे अपन को कुछ करने की जरूरत नहीं, या तो आप जीरो भी लग सकते हैं और यहाँ पे भी अपने पास में कुछ इफेक्ट नहीं हुआ। तो अब यहाँ पे अपन क्या करेंगे, इसकी टोटल लगाएंगे। टोटल देखिए कैसे हो जाएगा, कैश को कैश के साथ में करना है तो कैश ट्वेंटी थाउजेंड माइनस two thousand ये अपने पास में एटीन थाउजेंड आ जाएगा।
प्लस फर्नीचर को अपने को अलग से रखना है, plus two thousand is equals to यहाँ पे क्या हो जाएगा, कैपिटल ट्वेंटी थाउजेंड का ट्वेंटी थाउजेंड है प्लस जीरो। तो उस हिसाब से देखिए eighteen thousand plus two thousand, two twenty thousand हो जाएगा और इधर भी ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट एंट्री देखते हैं। He paid rent of rupees two hundred. अब यहाँ पे अपन ने रेंट पे किया है तो देखिए यहाँ पे एक तो कैश अकाउंट इफेक्ट होएगा, कैश अपना टू हंड्रेड रुपीज से कम होएगा तो यहाँ पे अपन क्या कर देंगे, माइनस टू हंड्रेड रुपीज कर देंगे। अब नेक्स्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि क्योंकि यहाँ पे अपना एक एक्सपेंस हुआ है और यहाँ पे अपने देखिए कोई भी एक्सपेंस का कॉलम नहीं शो किया है, तो जब भी एक्सपेंस और इनकम से रिलेटेड चीज आएगी तो आपको उसे कैपिटल के अंदर ही शो करना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली जो आपका एक्सपेंस होता है और जो आपका प्रॉफिट होता है वो आपकी फाइनली कैपिटल के अंदर ही प्लस या माइनस होती है। तो देखिए क्योंकि अपन ने रेंट पे किया है इसका मतलब अपना एक्सपेंस हुआ है और एक्सपेंस को अपने को क्या करना पड़ेगा, कैपिटल में से माइनस करना पड़ेगा। तो ये इसका एडजस्टमेंट हो जाएगा। यहाँ पे अपन इसकी फिर से टोटल लगाएंगे, हर लाइन के बाद में आपको इसकी टोटल लगानी पड़ेगी। तो एटीन थाउजेंड माइनस टू हंड्रेड करेंगे तो सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड प्लस फर्नीचर अपने पास में वैसा का वैसा है तो प्लस टू थाउजेंड कर देंगे, इज इक्वल्स टू यहाँ पे देखिए नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड आ जाएगा और यहाँ पे प्लस जीरो आ जाएगा। तो उस हिसाब से देखिए टोटल बराबर आ रहा है दोनों साइड का। नेक्स्ट एंट्री देखते हैं क्या है। देखिए he purchased goods on credit rupees three thousand, तो थ्री थाउजेंड रुपीज के इसने गुड्स परचेज किए हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या होएगा, एक तो अपने पास में बिजनेस के अंदर स्टॉक आ जाएगा, एक तो गुड्स जब आएंगे तो गुड्स अपने लिए या फिर स्टॉक अपने लिए क्या है, एक असेट है। तो अपन यहाँ पे इसे इस साइड में यहाँ पे प्लस करके शो करेंगे। देखिए यहाँ पे मेरे पास स्पेस कम है इसलिए मैं यहाँ पे इसे इस साइड में शो कर रहा हूँ। बाकी जब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे तो उसे प्रॉपर फॉर्मेट के साथ में करेंगे। तो यहाँ पे देखिए क्या हो रहा है, स्टॉक मेरे पास में थ्री थाउजेंड रुपीज़ से बढ़ जाएगा, तो मैं यहाँ पे करूँगा प्लस थ्री थाउजेंड रुपीज़। और क्योंकि ये मैंने स्टॉक उधार में परचेज किया है, जो गुड्स मैंने परचेज किए हैं ये क्रेडिट पे परचेज किए हैं, इसलिए यहाँ पे मेरा कैश कम नहीं होएगा, मेरी लाइबिलिटी बढ़ जाएगी कि मुझे बाद में उन्हें पेमेंट करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, लाइबिलिटी साइड में प्लस थ्री थाउजेंड कर रहा हूँ। आप चाहें तो इस लाइबिलिटी का नाम क्रेडिटर दे सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे अगेन अपन क्या कर देंगे, इसका टोटल लगा देंगे। तो यहाँ पे देखिए स्टॉक मेरे पास में थ्री थाउजेंड का पड़ा हुआ है, कैश मेरे पास में सेवनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड का पड़ा हुआ है, प्लस फर्नीचर टू थाउजेंड रुपीज़ का पड़ा है और कैपिटल मेरे पास में नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड और थ्री थाउजेंड रुपीज़ की अब एक्स्ट्रा लाइबिलिटी और आ गई है। नेक्स्ट एंट्री देखिए क्या है, he sold goods cost price two thousand for rupees five thousand on cash. तो यहाँ पे इसने क्या किया है, दो हज़ार रुपये का जो गुड्स है उसे फाइव थाउजेंड में इसने सेल किया है। तो देखिए क्या हो जाएगा, अब एक तो मेरे टू थाउजेंड रुपीज़ का स्टॉक अब कम हो जाएगा, तो मेरे जो गुड्स हैं यहाँ से मैं क्या कर देता हूँ टू थाउजेंड रुपीज़ कम कर देता हूँ। और क्योंकि गुड्स मैंने फाइव थाउजेंड रुपीज़ में कैश में बेचा है तो यहाँ पे मैं कैश में फाइव थाउजेंड रुपीज़ बढ़ा दूंगा। अब देखिए जो दो हज़ार की चीज़ है उसे पाँच हज़ार में जब मैं सेल करूँगा तो थ्री थाउजेंड रुपीज़ का क्या हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। और जो प्रॉफिट होता है या फिर जो इनकम होती है वो कहाँ पे जुड़ती है, वो अपने कैपिटल के अंदर ऐड हो जाती है। तो यहाँ पे मैं क्या कर दूंगा, प्लस थ्री थाउजेंड कर दूंगा। तो देखिए हर एंट्री भी मैच होती जा रही है और जो टोटल आता जा रहा है वो भी मैच होता जाएगा। जब आप एंट्रीज को मैच करके रखेंगे, एंट्रीज मैच करने का क्या मतलब हो जाएगा, देखिए यहाँ पे minus two thousand plus five thousand मतलब प्लस थ्री थाउजेंड इधर साइड में आ रहा है असेट साइड में, और इधर भी प्लस थ्री थाउजेंड आ रहा है। तो चलिए अब अपन इसका टोटल लगाएंगे। तो देखिए three thousand minus two thousand कितना बचेगा, वन थाउजेंड का मेरे पास में स्टॉक है, प्लस यहाँ पे देखिए कैश सेवनटीन एट हंड्रेड प्लस फाइव थाउजेंड करेंगे तो ट्वेंटी टू थाउजेंड एट हंड्रेड हो जाएगा, प्लस टू थाउजेंड रुपीज़ का फर्नीचर पड़ा है मेरे पास में, इज इक्वल्स टू यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा, twenty two thousand eight hundred rupees का मेरे पास में कैपिटल पड़ी है और प्लस थ्री थाउजेंड रुपीज़ का मेरी लाइबिलिटी है। तो ये पैटर्न रहेगा आपका Accounting equation का। इसका जो फॉर्मेट है उसके अंदर यहाँ पे आपको एंट्रीज भी लिखनी पड़ती है, सीरियल नंबर भी और एक्स्ट्रा आ जाता है। इसके अलावा और कोई चेंज नहीं, बट अपन सेकंड जो क्वेश्चन करेंगे उसे प्रॉपर फॉर्मेट के साथ में करेंगे। इस क्वेश्चन में देखिए एक और चीज़ अपने से पूछी हुई थी, यहाँ पे बोला था कि Accounting equation बनानी है जो अपन ने बना चुके हैं अपन, और यहाँ पे अपने को बैलेंस शीट भी बनानी है। तो बैलेंस शीट में देखिए कैसे बनती है बैलेंस शीट। तो देखिए बैलेंस शीट के अंदर आपको क्या करना है, एक साइड बैलेंस शीट में असेट्स होती है और दूसरी साइड बैलेंस शीट में लाइबिलिटीज होती है। इधर दोनों अमाउंट के कॉलम आ जाएंगे। असेट साइड के अंदर अपन जो भी अपने पास में चीज़ें हैं वो यहाँ पे लिख देंगे। जैसे मेरे पास में स्टॉक है, कैश है और फर्नीचर है, तो मैं यहाँ पे क्या कर दूंगा, यहाँ पे कॉलम बना दूंगा स्टॉक, कैश और फर्नीचर का। अब इनका फाइनल बैलेंस मेरे पास में कितना कितना बचा है वो देख लेते हैं अपन। तो देखिए यहाँ पे मेरे पास में स्टॉक का बैलेंस है वन थाउजेंड रुपीज़, तो इसमें वन थाउजेंड लिख दूंगा। कैश के अंदर ट्वेंटी टू एट हंड्रेड, तो देखिए स्टॉक के अंदर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़, कैश के अंदर ट्वेंटी टू थाउजेंड एट हंड्रेड और फर्नीचर मेरे पास में टू थाउजेंड रुपीज़ का था तो मैंने यहाँ पे टू थाउजेंड लिख दिया। अब देखिए यहाँ पे कैपिटल साइड में क्या है, लाइबिलिटी साइड में है कैपिटल ट्वेंटी टू एट हंड्रेड की, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा कैपिटल 22,800 और लाइबिलिटीज़ में मेरे पास में एक क्रेडिटर है, तो क्रेडिटर कितने हैं, 3000 रुपीज़ के। अब मैं क्या करूंगा, इसकी टोटल लगाऊंगा। तो ये टोटल हमेशा बैलेंस शीट मैच होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए बैलेंस आ रहा है 25,800 का और यहाँ पे भी देखिए बैलेंस आ रहा है 25,800 का। तो इस हिसाब से आपकी असेट्स और लाइबिलिटीज़ हमेशा मैच होएगी। तो ये हो गई आपकी बैलेंस शीट। इसको मैं यहाँ पे लिखता हूँ बैलेंस शीट। यहाँ पे देखिए यहाँ पे डेट नहीं गिवन है, बाकी जो भी डेट गिवन होती वो अपन यहाँ पे लिख देते balance sheet as on that date. Okay, तो ये आपका बैलेंस शीट हो गया और Accounting equation अपन ने ये अपन ने कर लिया है। अब एक क्वेश्चन और करेंगे अपन, जिसे अपन प्रॉपर फॉर्मेट के साथ में करेंगे। तो देखिए मैं फॉर्मेट पहले से एक बार बना देता हूँ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मैंने फॉर्मेट बना दिया है। एक बार फॉर्मेट को अपन समझ लेते हैं क्या-क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले सीरियल नंबर है, जो भी ट्रांजैक्शंस हैं उसे अपन यहाँ पे सीरियल नंबर 1 2 3 लिखेंगे। Then transactions, जो ट्रांजैक्शंस है उसे अपन शॉर्ट में यहाँ पे लिखेंगे, जैसे कि स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, इस पैटर्न में डिपॉजिटेड इन बैंक, ये सारे जो ट्रांजैक्शंस है वो यहाँ पे अपन लिख देंगे। इसके बाद में assets equals to capital plus liabilities है, क्योंकि असेट्स के अंदर ज़्यादा आइटम्स होते हैं इसलिए अपन यहाँ पे असेट्स में थोड़ा सा बड़ा कॉलम रखेंगे और कैपिटल और लाइबिलिटी के लिए अपन छोटा कॉलम रख सकते हैं। देखिए असेट्स के अंदर अपन यहाँ पे सारे आइटम्स लिखेंगे, कैश, बैंक, स्टॉक, फर्नीचर, जो भी आइटम्स आ रहे हैं अपने क्वेश्चन के हिसाब से उसे अपन यहाँ पे लिखते जाएंगे। कैपिटल के अंदर तो और कुछ आता नहीं है, लाइबिलिटीज के अंदर यदि और कुछ लाइबिलिटीज आती है तो अपन उसे भी अपन इसके नीचे साइड में लिखेंगे। एक एक लाइन छोड़ने के बाद में अपन को क्या करना है, इनकी टोटल लगानी है। तो चलिए अपन क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या लिखा है, थर्टींथ क्वेश्चन अपन कर रहे हैं। सबसे पहले लिखा है यहाँ पे Accounting equation बनानी है और उसके बाद में एंड में बैलेंस शीट बनानी है। फर्स्ट लिखा हुआ है Raj commenced business with cash rupees 70,000। तो 70,000 से अपन ने बिजनेस को स्टार्ट किया है, तो यहाँ पे एक, एक तो आइटम आ जाएगा कैश, तो यहाँ पे अपन लिख देंगे कैश, और एक कैपिटल के अंदर पैसा बढ़ने वाला है, तो यहाँ पे अपन इसको एक लाइन खींच देते हैं। अब देखिए फर्स्ट एंट्री थी इसलिए अपन यहाँ पे फर्स्ट लिख देंगे, यहाँ लिख देंगे स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। अब यहाँ पे 70,000 रुपीज यहाँ पे आ जाएगा और इज इक्वल्स टू में यहाँ पे 70,000 आ जाएगा, क्योंकि cash account debit to capital करते हैं तो उस हिसाब से 70,000 और यहाँ पे 70,000 आ जाएगा। सेकंड एंट्री देखिए क्या लिखा हुआ है, परचेज्ड गुड्स ऑन क्रेडिट। तो उधार में अपन ने गुड्स परचेज किए हैं 14,000 रुपीज के, तो उस केस में आप देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे अपन लिख देंगे सेकंड एंट्री, then यहाँ लिखेंगे परचेज्ड goods on credit. तो देखिए जब अपन पर, गुड्स परचेज करेंगे तो यहाँ पे अपने पास में एक एसेट और आ जाएगी स्टॉक नाम से, जो हो जाएगी 14,000। यहाँ पे मैं कर देता हूँ प्लस 14,000 इज इक्वल्स टू, क्योंकि यहाँ पे अपन ने कैश में पेमेंट नहीं किया है तो लाइबिलिटी अपनी इंक्रीज हो जाएगी, और ये अपनी लाइबिलिटी कौन सी है, ये क्रेडिटर्स है अपने, इसलिए मैं यहाँ पे इसके क्रेडिटर्स लिख रहा हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ प्लस 14,000। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इसकी टोटल लगानी है। टोटल लगाते समय ध्यान रखना है कि ओनली इधर साइड में ही लाइन खींचनी है, इधर साइड में लाइन नहीं खींचनी है आपको। यहाँ पे अपन लिखेंगे न्यू equation. न्यू equation देखिए क्या आ जाएगी, 70,000 प्लस यहाँ पे और कुछ नहीं है तो यहाँ पे आ गया 70,000। Then यहाँ पे स्टॉक में 14,000 आ जाएगा, प्लस 14,000 इज इक्वल्स टू यहाँ पे कैपिटल में 70,000 और प्लस इधर से 14,000 हो जाएगा। Then next entry देखते हैं, देखिए क्या लिखा हुआ है, withdrew for private use. Private use मतलब पर्सनल यूज के लिए अपन ने पैसा निकाला है 1700 रुपीज। तो जब बिजनेस से अपन पैसा निकालते हैं तो क्या होता है, अपनी कैपिटल डिक्रीज होती है। तो पहला इफेक्ट क्या हो जाएगा, यहाँ पे डिक्रीज हो जाएगी कैपिटल, ये 1700 से इसे अपन माइनस कर देते हैं, और क्योंकि कैश जाएगा बिजनेस से तो यहाँ पे अपन 1700 रुपीज का कैश भी माइनस कर देते हैं। इसे अपन यहाँ पे थर्ड में लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे विड्रू फॉर पर्सनल या फिर प्राइवेट यूज। यहाँ पे अपन इसका टोटल लगाएंगे। अब हर एक एंट्री करने के बाद में अपने को टोटल लगाना है। 70,000 माइनस ये करेंगे तो कितना आ जाएगा, 68,300 प्लस स्टॉक अपना उतना का उतना ही रहेगा 14,000 इज इक्वल्स टू यहाँ पे कितना हो जाएगा 68,300 और प्लस अपने जो क्रेडिटर्स हैं ये 14,000 रुपीज़ के ऐसे कैसे आ जाएंगे। देखिए नेक्स्ट एंट्री क्या लिखी है, fourth goods purchased for cash rupees 10,000। तो 10,000 रुपीज़ में अपन ने कुछ गुड्स परचेज किए हैं तो अपन क्या एंट्री कर लेंगे, एक तो अपने पास में स्टॉक बढ़ जाएगा 10,000 रुपीज़ से क्योंकि अपन ने गुड्स परचेज किए हैं, और दूसरा क्योंकि कैश में अपन ने परचेज किए हैं तो यहाँ से 10,000 रुपीज़ का कैश माइनस हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे जो ये यहाँ पे अपन टोटल लगा देंगे इसकी, यहाँ पे आ जाएगा 58,300 प्लस 24,000 is equals to 68,300 plus 14,000। तो यहाँ पे ये equation बन जाएगी। अब देखिए यहाँ पे जो अपना ट्रांजैक्शन था उसे अपन नोट कर लेंगे। यहाँ पे क्या था, परचेज्ड गुड्स for cash. ये फोर्थ नंबर का ट्रांजैक्शन था तो यहाँ पे अपन फोर्थ लिख देंगे। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देखिए, ये अपनी जो न्यू इक्वेशन बन जाएगी, इसे अपन न्यू इक्वेशन लिख देते हैं यहाँ पे। इसके बाद में नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देखिए क्या है, यहाँ पे लिखा है पेड वेजेस रुपीज थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड रुपीज के अपन ने वेजेस पे किए हैं, तो क्या कर देंगे, एक तो अपना कैश कम हो जाएगा थ्री हंड्रेड रुपीज से, तो यहाँ से अपन माइनस कर देते हैं कैश में से थ्री हंड्रेड रुपीज़। और मैंने आपको बताया था कि जब भी अपना एक्सपेंस और इनकम से रिलेटेड कुछ भी ट्रांजैक्शन आते हैं तो इसमें अपन कैपिटल अकाउंट को इफेक्ट करते हैं और एक्सपेंस के अंदर अपन माइनस करते हैं और इनकम के अंदर अपन प्लस करते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि एक्सपेंस है इसलिए अपन थ्री हंड्रेड रुपीज़ कैपिटल में से माइनस कर रहे हैं। इसके बाद में अपन यहाँ पे टोटल करेंगे फिर से, ये आ जाएगा फिफ्टी एट थाउजेंड, ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ये आ जाएगा सिक्सटी एट थाउजेंड और ये आएगा फोर्टीन थाउजेंड। इस पैटर्न से अपना चलेगा। ये जो है ये कौन सा ट्रांजैक्शन था, फिफ्थ नंबर का ट्रांजैक्शन था, जिसके अंदर अपन को लिखना है पेड वेजेस और ये आपकी न्यू इक्वेशन आ जाएगी। तो I hope आपको समझ में आ रहा होगा इस पैटर्न से। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट क्या है, पेड टू क्रेडिटर्स। क्रेडिटर्स को अपन ने टेन थाउजेंड रुपीज का पेमेंट किया है, तो यहाँ पे क्या एंट्री हो जाएगी। नेक्स्ट देखिए मैं इसको यहाँ से आगे कंटिन्यू कर रहा हूँ, ये आपका सिक्स्थ ट्रांजैक्शन हो जाएगा, पेड टू क्रेडिटर्स। अब देखिए क्रेडिटर्स को अपन ने टेन थाउजेंड रुपीज का पे किया है, तो टेन थाउजेंड रुपीज एक तो आपके कैश में से माइनस हो जाएंगे और दूसरा आपकी जो लाइबिलिटी थी वो लाइबिलिटी भी आपकी क्या हो जाएगी, टेन थाउजेंड रुपीज से डिक्रीज हो जाएगी। तो अब आपका जो नेक्स्ट न्यू इक्वेशन बनेगी वो किस पैटर्न से बन जाएगी, यहाँ पे देखिए आपकी असेट्स, आपके कैश कितना था फिफ्टी एट थाउजेंड, अब टेन थाउजेंड कम हो जाएगा तो ये हो जाएगा फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज प्लस यहाँ पे स्टॉक जो था इसमें कोई इफेक्ट नहीं हुआ है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड ऐसा का ऐसा आ जाएगा, इज इक्वल्स टू कैपिटल आपकी सिक्सटी एट थाउजेंड की सेम रहेगी और जो आपकी लाइबिलिटी थी पहले फोर्टीन थाउजेंड थी, अब टेन थाउजेंड डिक्रीज होके अब ये आ जाएगी फोर थाउजेंड रुपीज़, तो प्लस फोर थाउजेंड रुपीज़ ये अपन एस पैटर्न से लिख देंगे। ये जो बनेगी आपकी ये न्यू इक्वेशन बन जाएगी। इसके बाद में अपन नेक्स्ट ट्रांजेक्शन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर ट्रांजेक्शन नंबर सेवन, यहाँ पे लिखा हुआ है sold goods on credit for rupees fifteen thousand. तो अपन ने उधार में अब क्या किया है, गुड्स को सेल किया है फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज में। अब देखिए क्या होएगा, एक तो आपका स्टॉक कम हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से, यहाँ पे अपन क्या क्या कर देते हैं, स्टॉक में से फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज माइनस कर देते हैं। और दूसरा क्योंकि यहाँ पे गुड्स को अपन ने उधार में बेचा है, क्रेडिट पे सेल करी है, इसका मतलब कैश तो यहाँ पे इंक्रीज नहीं होएगा, तो आपको नया असेट क्रिएट करना पड़ेगा कि अब मेरा एक डेटर बन गया है, जो भी पर्सन है उसे उससे मैं अब रुपए लेने वाला हूँ, तो फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज का मेरा एक नया डेटर बन जाएगा। तो मैं यहाँ पे देखिए स्टॉक के साथ में प्लस यहाँ पे एक असेट नई क्रिएट कर रहा हूँ डेटर नाम की, उस डेटर के अंदर अपन क्या कर देंगे, यहाँ पे प्लस फिफ्टीन थाउजेंड कर देंगे।
तो देखिए इस ट्रांजैक्शन में क्या हुआ है, ओनली एसेट्स में ही इफेक्ट हुआ है, एक स्टॉक कम हो गया, इधर डेटर अपने इंक्रीज हो जाएगी। तो यहाँ पे इक्वल्स टू में इधर कुछ भी नहीं है, इधर कुछ भी नहीं हो रहा है। तो देखिए अपना ये बैलेंस हो जाएगा, इधर माइनस फिफ्टीन थाउजेंड है, प्लस फिफ्टीन थाउजेंड है, तो उस हिसाब से इधर भी जीरो हो रहा है, इधर भी जीरो हो रहा है। आपको यहाँ पे नई इक्वेशन बना देनी है, ये आपकी न्यू इक्वेशन हो जाएगी। और ये देखिए कैश में आपकी कोई इफेक्ट नहीं हुआ है, फोर्टी एट थाउजेंड ऐसा कैसा आ जाएगा। जो आपका स्टॉक है ये आपका फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ से डिक्रीज हो गया है, मतलब अब ये आपका नाइन थाउजेंड बचा है। डेटर आपके नए आ गए हैं फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ के, इक्वल्स टू कैपिटल आपकी सेम रहेगी sixty eight thousand plus four thousand rupees के आपके जो क्रेडिटर्स हैं वो सेम रहेंगे। ये आपका जो ट्रांजेक्शन था ये वाला सेवन था, और इस वाले ट्रांजेक्शन के अंदर अपने को क्या लिखना है, पे आ जाएगा सोल्ड गुड्स ऑन क्रेडिट। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आ रहा होगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट ट्रांजैक्शन देखते हैं अपन, ट्रांजैक्शन नंबर एट। इसमें क्या लिखा है, sold goods for cash, cost price was three thousand और उसको बेचा कितने में अपन ने फोर थाउजेंड रुपीज में। तो देखिए यहाँ पे कैश में अपन ने गुड्स सेल किया है थ्री थाउजेंड की चीज फोर थाउजेंड के अंदर। तो देखिए क्या क्या इफेक्ट होएगा यहाँ पे। एक तो अपना स्टॉक कम हो जाएगा थ्री थाउजेंड रुपीज से, क्योंकि अपन ने स्टॉक को सेल किया है। तो यहाँ पे अपन क्या कर देंगे, स्टॉक में से थ्री थाउजेंड माइनस कर देते हैं। दूसरी चीज फोर थाउजेंड रुपीज से कैश अपना इंक्रीज हो जाएगा, तो यहाँ पे मैं कैश के अंदर इंक्रीज कर रहा हूँ फोर थाउजेंड रुपीज से। और एक और इफेक्ट होएगा, क्योंकि थ्री थाउजेंड की चीज आपने फोर थाउजेंड में सेल करी है तो आपका ये प्रॉफिट हुआ है, मतलब आपकी इनकम हुई है। तो इनकम को अपन क्या करते हैं, कैपिटल में प्लस करते हैं। तो यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज अपन कैपिटल में प्लस कर देंगे। और देखिए यहाँ पे बैलेंस हो जाएगा दोनों साइड में। यहाँ पे फोर थाउजेंड माइनस थ्री थाउजेंड करते हैं तो इस ट्रांजेक्शन में वन थाउजेंड आता है इस साइड में, और इक्वल्स टू के इस साइड में देखिए यहाँ पे प्लस में वन थाउजेंड हो गया, तो इधर भी वन थाउजेंड, इधर भी वन थाउजेंड। अपन यहाँ पे क्या कर लेंगे, ये न्यू इक्वेशन बन जाएगी आपकी। ये ट्रांजेक्शन नंबर एट था आपका, इसके अंदर आपको लिखना था कि sold goods for cash. Okay, तो यहाँ पे forty eight thousand plus four thousand कितना हो जाएगा, फिफ्टी टू थाउजेंड रुपीज इधर आ गया, प्लस आपका स्टॉक अब कितना बचा है, प्लस सिक्स थाउजेंड का स्टॉक बचा है, फिफ्टीन थाउजेंड के आपके डेटर्स हुए हुए हैं और सिक्सटी नाइन थाउजेंड की आपकी कैपिटल है, प्लस फोर थाउजेंड रुपीज़ आपके क्रेडिटर्स हैं। तो इस पैटर्न से ही चल रहा है। नेक्स्ट लास्ट ट्रांजेक्शन देखिए क्या है, परचेज्ड फर्नीचर फॉर रुपीज़ यहाँ पे फाइव हंड्रेड है, तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अपन ने फर्नीचर परचेज किए हैं, तो ये अपनी एक और असेट हो जाएगी। असेट हो जाएगी तो आपको क्या करना पड़ेगा, ऊपर साइड में यहाँ पे एक और आइटम लिखना पड़ेगा फर्नीचर, और फर्नीचर आपने फाइव हंड्रेड रुपीज़ में परचेज किया तो प्लस फाइव हंड्रेड का फर्नीचर आ गया, और दूसरा आपका कैश फाइव हंड्रेड रुपीज़ से डिक्रीज हो जाएगा। तो उस हिसाब से आपका नया ट्रांजेक्शन न्यू इक्वेशन बन जाएगी। देखिए यहाँ पे आ जाएगा fifty one thousand five hundred plus six thousand के स्टॉक हैं आपके पास में, फिफ्टीन थाउजेंड के डेटर हैं, प्लस फाइव हंड्रेड का फर्नीचर और आया है, और सिक्सटी नाइन थाउजेंड रुपीज़ की कैपिटल है, प्लस फोर थाउजेंड रुपीज़ के क्रेडिटर्स हैं। तो ये आपके पूरे ट्रांजेक्शन्स कंप्लीट हो गए। ये यहाँ पे अपन लिख देंगे नाइन ट्रांजेक्शन और यहाँ पे लिख देंगे अपन परचेज्ड फर्नीचर।
तो इसके बाद में आपको क्या करना है, इसके बाद में आपको बैलेंस शीट बनानी है इस क्वेश्चन की। एक बार फिर से इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिए आप, देखिए यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके बाद में फिर से आप यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर से एक बार क्वेश्चन को भी देख सकते हैं और उसके बाद में आप देख सकते हैं कि अपन ने कैसे कैसे इनके इफेक्ट्स दिए हैं। इसके बाद में बैलेंस शीट देखते हैं। तो बैलेंस शीट में अपने को ओनली लास्ट वाला ट्रांजेक्शन ही देखना होता है। बैलेंस शीट में आपको पता है कि आप एक साइड में एसेट्स बनाते हैं, तो एक साइड में आपकी एसेट्स रहती है, इधर साइड में आपकी लाइबिलिटीज रहती है, इधर दोनों कॉलम में अमाउंट आ जाता है। असेट्स के अंदर देखिए अपने पास में क्या-क्या आइटम्स थे, एक था कैश, दूसरा स्टॉक, तीसरा डेटर और फर्नीचर। तो चार आइटम्स आपको क्रिएट करने हैं यहाँ पे। एक हो जाएगा कैश, स्टॉक, फर्नीचर और डेटर। तो देखते हैं कैश अपने पास में 51,500 का था, स्टॉक आपके पास में ओनली 3,000, ओनली 6,000 का था, तो अपन यहाँ पे 6,000 लिख देंगे। फर्नीचर 500 रुपीज़ के थे और डेटर अपने पास में 15,000 के थे। इसका अपन टोटल लगा लेंगे इधर। और इधर साइड में अपने पास में दो चीज़ें थी, एक थे अपने पास में कैपिटल और दूसरा था अपने पास में क्रेडिटर्स। तो अमाउंट्स इनके देख लेते हैं। देखिए क्रेडिटर का अमाउंट 4000 था और कैपिटल का अकाउंट, अकाउंट अमाउंट 69,000 था। तो यहाँ पे देखिए 69,000 में कैपिटल के अंदर लिख देता हूँ और 4,000 रुपीज़ में क्रेडिटर्स के अंदर लिख देता हूँ। देखिए इधर का टोटल अपने पास में 73,000 आ रहा है और इधर का भी आप टोटल करेंगे तो ये 73,000 आ जाना चाहिए। देखिए 52 तो ये हो गया, 52 प्लस, अ, 6,000 करेंगे 58, 58 और ये हो जाएगा 73,000। तो देखिए ये अपनी बैलेंस शीट हो जाएगी। ऊपर साइड में अपन लिख देंगे balance sheet as on that date, जो भी डेट अपने क्वेश्चन में गिवन होगी वो उस डेट पे आ जाएगा। तो I hope आपको यहाँ तक की कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। नेक्स्ट क्लास के अंदर अपन को कुछ और कॉन्सेप्ट्स इस चैप्टर से रिलेटेड देखना है, कुछ और क्वेश्चंस भी अपन करेंगे। तो चलिए अभी इस क्लास को अपन यहीं वाइंड अप करते हैं। तो यहाँ तक आपको सारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे से आए हों तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ में इसे ज़रूर शेयर कीजिए। Okay, thank you.